Hello friends, welcome to AffairsCloud learn to lead. कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे, स्वस्थ होंगे। Good morning to all the students. तो आज हम डिस्कस करेंगे अक्टूबर के topic wise current affair. Already बहुत से टॉपिक्स हम डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आज का जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है बुक्स एंड ऑथर्स। मतलब जो भी बुक्स रिलीज हुई हैं अक्टूबर के महीने में वो हम डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एग्जाम में पूछा जाता है, खास करके जो बैंकिंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक जो है वो आपने जरूर देखना है।
लेकिन सबसे पहले आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें, करियर्स क्लाउड को अपने गूगल प्ले स्टोर के ऊपर जाएं और इसको डाउनलोड करें। उसके बाद अपनी ईमेल आईडी के थ्रू लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करना है। आप 1 साल या 2 साल की सब्सक्रिप्शन जो है वो बाय कर सकते हैं, दोनों का ही प्राइस बहुत कम है। एक बार मेरे कहने से प्राइस जरूर चेक करें, आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इतने कम प्राइस पे हम आपको बहुत सी चीज़ें प्रोवाइड कर रहे हैं। तो क्या क्या आपको मिलेगा? आपको मिलेंगे daily current affair. Daily current affair में दोस्तों 3 सेक्शंस होंगे, एक में डिटेल करंट अफेयर होंगे, एक में question and answer format current affairs होंगे जो कि आपको ई बुक की मदद से मिलेंगे, और एक होगा क्विज जो कि आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर डेली अटेम्प्ट कर सकते हो। ऐसे ही वीकली सेक्शन तैयार किया गया जिसमें आपको 2 पीडीएफ्स मिलेंगे, जिसमें एक डिटेल करंट अफेयर की होगी, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट होगा, लेकिन एक क्विज होगा जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। नेक्स्ट होगा मंथली सेक्शन। इसमें 4 तरह की पीडीएफ्स मिलेंगी जो कि अलग अलग तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो, जैसे कि स्टडी पीडीएफ है, ये डिटेल करंट अफेयर है जिसमें आपको थ्योरेटिकल करंट अफेयर मिल जाएगा। एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में जितने भी करंट अफेयर डिटेल में मिलेंगे वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में इसमें मिल जाएंगे, तो प्रैक्टिस यहाँ से कर सकते हो। बेस्ट 100 current affairs भी आपको दिए जाएंगे जो कि उस महीने के बेस्ट करंट अफेयर्स होंगे, उसमें 100 करंट अफेयर जो है वो क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में आपको दिए जाएंगे। एक पॉकेट पीडीएफ होगी, मतलब जल्दी जल्दी में करंट अफेयर्स को रिवाइज करने के लिए 2 लाइन में 3 लाइन में, तो आप इसका यूज कर सकते हैं। इसी के साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर। हम 20 बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की अलग अलग पीडीएफ आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम के लिए कुछ टॉपिक्स को रिवाइज करना चाहते हैं, जैसे कि आप इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स को रिवाइज करना चाहते हैं, अवार्ड्स को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इस पीडीएफ के थ्रू आप कर सकते हैं। अगर आप बैंकिंग स्टूडेंट है, बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो हम आपको 3 अलग चीज़ें प्रोवाइड करेंगे, जिसमें बैंकिंग एंड इकॉनमी से रिलेटेड डिटेल करंट अफेयर, उसी से related question and answer format current affair आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, और बैंकिंग एंड इकॉनमी का क्विज भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो, हर महीने अटेम्प्ट कर सकते हो हमारी एप्लीकेशन के ऊपर। और अगर जितना भी करंट अफेयर अभी तक हो चुका है, जैसे मान लो आपका एग्जाम जो है वो 30 मई को है, तो 29 मई तक जितना भी करंट अफेयर हो चुका है वो सारा का सारा एक ही पीडीएफ से रिवाइज करने के लिए उसी साल का आप एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हैं। आपको डिटेल में बजट और इकोनॉमिक सर्वे दिया जाएगा। इसमें आपको 2 चीजें मिलेंगी, एक तो डिटेल, एक क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट में भी हम आपको बताएंगे कि कौन कौन से क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से बनाए जा सकते हैं।
और अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आपको हर स्टेट का, हर यूनियन टेरिटरी का करंट अफेयर भी अलग से प्रोवाइड करते हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अलग अलग नहीं, सिर्फ एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको मिलेंगी। सिर्फ आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें, क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके उसको सब्सक्राइब करें। उसके बाद जो है वो आप 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी ले सकते हो, वो मिलेगा आपको अगर आप इस कोड का यूज़ करोगे ASH10 का। लेकिन किसी भी तरह की क्वेरी है तो इस ईमेल आईडी पे हमें मेल कर सकते हैं, इस नंबर पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं।
तो स्टार्ट करते हैं अक्टूबर के टॉपिक वाइज करंट अफेयर, जिसमें हम बुक्स एंड ऑथर्स वाले टॉपिक को आज डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और जिसमें पहला क्वेश्चन है, उस ऑथर का नाम बताना है जिसने एक बुक लिखी है अंबेडकर ए लाइफ। बहुत ही इंपॉर्टेंट होगी, BR Ambedkar ji के ऊपर है और इसको पब्लिश किया है एलेफ बुक कंपनी की तरफ से सितंबर 2022 में। तो नाम बहुत इंपॉर्टेंट है और ऑथर उससे भी इंपॉर्टेंट है, ये हैं शशि थरूर जी। तो आंसर क्या होगा इसका? एक होगा। तो एक ऑथर भी कह सकते हैं, पॉलिटिशियन भी कह सकते हैं, एक इंटरनेशनल सिविल सर्वेंट भी आप कह सकते हो इनको, शशि थरूर जी, जिन्होंने एक बुक लिखी अंबेडकर ए लाइफ और इस बुक को रिलीज या पब्लिश किया है एलेफ बुक कंपनी की तरफ से। और शशि थरूर ने स्पेशली स्ट्रेस दिया है कि भीमराव रामजी अंबेडकर जो हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट किस तरह से काम करते थे और किस तरह से उन्होंने डेमोक्रेसी को जो है वो इंडिया के अंदर बनाया है। उन्होंने अलग अलग साइट्स जो है वो BR Ambedkar ji की बताई हैं, लाइक वो पर्सनल लाइफ में किस तरह से काम करते थे और जब वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए काम कर रहे थे तो वो किस तरह से काम करते थे। लेकिन जब उनकी कुछ वीकनेसेस के बारे में उन्होंने बताने की कोशिश की तो इस बुक के अंदर बहुत ही ज़्यादा डिटेल में वो चीज़ नहीं बताई गई। लेकिन ये भीमराव अंबेडकर जी के कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क के बारे में बेसिकली बताती है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस ऑथर का नाम बताना है जिसने बुक लिखी है the last heroes, जो कि रिलीज की जाएगी नवंबर 2022 में। बेसिकली ये रिलीज हो चुकी है और नाम है बुक का the last heroes और ये बुक लिखी है पालागुम्मी साईनाथ ने या पी साईनाथ ने। तो आंसर क्या होगा? दो होगा। तो एक रमन मैग्सेसे अवार्ड विनर हैं, एक ऑथर हैं, जर्नलिस्ट हैं, पालागुम्मी साईनाथ या पी साईनाथ। उन्होंने बुक लिखी है the last heroes और इसको पब्लिश किया है पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया की तरफ से और इसको 21 नवंबर को रिलीज कर दिया गया है। और बुक जो है वो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के बारे में बताती है और किन किन लोगों ने आज़ादी के लिए लड़ाई लड़ी है, किस तरह से लड़ी है, उसके बारे में बताया गया है। और पी साईनाथ जो है वो एक बहुत ही फेमस बुक के ऑथर भी हैं जिसका नाम है everybody loves a good drought, everybody loves a good drought, stories from India's poorest districts. और ये बहुत ही फेमस रही है बुक। और साथ ही साथ ये people archive of rural India PARI के one of the founder editor रहे हैं और जो कि एक मल्टीमीडिया डिजिटल प्लेटफॉर्म है।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। किसने बुक को लिखा है India's Pakistan conundrum managing a complex relationship. तो ये इंडिया पाकिस्तान के रिलेशनशिप के बारे में बेसिकली बताया हुआ है। ये हम कह सकते हैं कि एक बहुत ही फेमस हाई कमिश्नर के पद पे रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, और ये हैं शरद सबरवाल जी। तो आंसर क्या होगा इसका? 4 होगा। और बुक का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडियाज पाकिस्तान कॉनंड्रम। और साथ ही साथ ये डेप्टी हाई कमिश्नर भी रह चुके हैं। और ये बुक जो है वो कई स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस के बारे में बताती है। इंडिया ने जो पाकिस्तान के साथ डील्स की हैं या किस तरह से उन्होंने पाकिस्तान को टैकल किया है, ये सारी चीज़ें इसके अंदर बताई हुई हैं। और साथ ही साथ इन्होंने ये भी बताया कि अफगानिस्तान के साथ हमारा रिलेशन क्या रहा है और किस तरह से हमने पाकिस्तान को जो है वो उसमें से निकाल के हमने अफगानिस्तान से एक अलग से रिलेशन बनाने की कोशिश की है। और भी कई सिक्योरिटी से रिलेटेड इश्यूज जो हैं वो इस बुक के अंदर डिस्कस किए गए हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। किसने बुक को को ऑथर किया है? बुक का नाम है against all odds the IT story of India, मतलब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड ये बुक है। ये तीन बंदों ने इस बुक को लिखा है। एक तो एन दया सिंधु हैं, एक कृष्णन नारायणन है और एक है क्रिस गोपाला कृष्णन। तो आंसर क्या होगा इसका? एक होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि एस क्रिस गोपाला कृष्णन जो हैं वो बेसिकली इन्फोसिस के को फाउंडर हैं, इन्फोसिस के को फाउंडर हैं। और एन दया सिंधु और कृष्णन नारायणन ये को फाउंडर हैं इतिहासा रिसर्च एंड डिजिटल के। तो इन तीनों ने मिलकर इस बुक को लिखा है और इस बुक को पब्लिश किया है पेंगुइन रैंडम हाउस इंडिया की तरफ से। और इसमें बताया गया है कि इंडियन IT sector जो है वो किस तरह से आगे बढ़ रहा है और पिछले 60 साल के अंदर जो है वो उसने धीरे धीरे करके किस तरह से जो है वो ग्रोथ की है। और साथ ही साथ इसके अंदर जो है वो इंडियन इंडस्ट्रीज जो बहुत ही फेमस है उनकी स्टोरीज बताई हुई हैं और किस तरह से उन्होंने IT sector को आगे बढ़ाया है वो भी इस बुक के अंदर बताया हुआ है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। किसने बुक को लिखा है pandemic disruptions and Odisha's lesson in governance? और ये बुक जो है वो रिलीज की गई है chief minister of Odisha Naveen Patnaik ji की तरफ से। बुक का नाम जो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, पैंडेमिक डिस्ट्रप्शंस, कि किस तरह से पैंडेमिक आया, किस तरह से पूरे इंडिया को डिस्टर्ब किया और ओडिशा का जो लेसन है गवर्नेंस को लेकर, मतलब ओडिशा ने किस तरह से मैनेज किया उसके बारे में बताया हुआ है। और ये बुक लिखी है डॉक्टर अमर पटनायक जी ने। तो आंसर क्या होगा? 4 होगा। डॉक्टर अमर पटनायक जी जो है वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं राज्यसभा से और बुक को पब्लिश किया है वितास्ता पब्लिकेशन ने, वितास्ता पब्लिकेशन। और बुक के अंदर कई ऐसे हैं जिसमें बताया गया है कई इश्यूज के बारे में जो कि इंडिया के अंदर आए ड्यूरिंग the pandemic, मतलब कोविड-19 के टाइम पीरियड पे। अगर हम बात करें कुछ साल की तो 2020-21 और 21-22 के टाइम पीरियड के बारे में बताता है कि कौन कौन सी प्रॉब्लम्स इंडिया ने फेस की और ओडिशा ने किस तरह से उसको दूर करने की कोशिश की है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं।
Who authored the book, किसने the philosophy of modern song book को लिखा है? नाम से पता लग रहा है या तो कोई लिटरेचर से बंदा होगा या फिर कोई सिंगर होगा, जो कि नवंबर 2022 में इस बुक को रिलीज किया गया है और इस बुक को लिखा है बॉब डिलन ने। तो आंसर क्या होगा इसका? 4 होगा। तो एक नई बुक जिसका नाम है the philosophy of modern song, ये बॉब डिलन ने लिखी है। एक नोबेल लॉरेट है, इनको नोबेल प्राइज मिल चुका है लिटरेचर के अंदर 2016 में, तो इन्होंने इस बुक को लिखा है। और इस बुक के अंदर स्पेशली उन्होंने अपनी जर्नी के बारे में बताया हुआ है और क्या क्या अचीवमेंट्स जो हैं वो इन्होंने हासिल की हैं उसके बारे में इसके अंदर बताया हुआ है। और इसके अंदर आप कह सकते हो कि कई तरह के लाइक एसेस लिखे हुए हैं और साथ ही साथ ये बुक जो है वो एक बुक का सेकंड पार्ट भी माना जा सकता है, क्योंकि एक इन्होंने बुक लिखी थी क्रॉनिकल्स वॉल्यूम 1 के नाम से और उसके बाद इनको नोबेल प्राइज मिला लिटरेचर के अंदर 2016 में, तो उसका ये सेकंड पार्ट भी माना जा सकता है। लेकिन ये बेसिकली जो है वो एक बुक जिसमें इनकी अचीवमेंट्स के बारे में बताया है उसके बारे में बताती है। अदरवाइज इन्होंने और भी कई बुक्स लिखी हैं। The lyrics नाम से बहुत ही फेमस हुई थी, the lyrics 1961 to 2012, ये बुक बहुत ही फेमस है। एक बुक थी younger than now, younger than that now, ये बुक भी जो है वो बहुत ही फेमस हुई थी। ये दोनों जो हैं किसने लिखी है? बॉब डिलन ने। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। किसने बुक को लिखा है एक कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी? बहुत ही इंपॉर्टेंट है कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी, और ये बुक लिखी है साहिल सेठ ने। तो आंसर क्या होगा इसका? 4 होगा। साहिल सेठ जो कि एक IRS officer है, ज्वाइंट कमिश्नर है करंटली GST में, custom and narcotics and youth influencer भी हैं, और साथ ही इन्होंने एक बुक लॉन्च कर दी the confused mind story, और इस बुक को स्पेशली रिलीज किया है और फर्स्ट कॉपी किसको दी गई है? यूनियन मिनिस्टर मनसुख मंडाविया जी को, मनसुख एल मंडाविया जी को। और इस बुक को पब्लिश किया है ब्लू रोज पब्लिकेशन की तरफ से। ब्लू रोज पब्लिकेशन जो कि one of the top publishing house है, अगर फिक्शन नॉवल को, नॉन फिक्शन नॉवेल्स को आपने पब्लिश करना है तो ये सबसे आगे हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। अक्टूबर 2022 में चीफ मिनिस्टर जो केरला के हैं पिनराई विजयन, उन्होंने एक ऑटोबायोग्राफी को रिलीज किया है जिसका नाम है जीविथम नियमम नील पदुकल, और ये ऑटोबायोग्राफी है एडवोकेट CK Sreedharan जी की। तो आंसर क्या होगा इसका? 4 होगा। तो पिनराई विजयन जो चीफ मिनिस्टर हैं केरला के, वो एक ऑटोबायोग्राफी रिलीज करते हैं सीनियर कांग्रेस लीडर और एडवोकेट CK Sreedharan जी, और इस ऑटोबायोग्राफी का नाम है जीविथम नियमम नील पदुकल। और स्पेशली इस बुक को मलयालम के अंदर जो है वो लिखा गया है और इसको ऑलिव पब्लिकेशन की तरफ से पब्लिश किया गया है। और एडवोकेट CK Sreedharan जी जो हैं वो कर्नाटका प्रदेश कांग्रेस कमेटी के वाइस प्रेसिडेंट रह चुके हैं और साथ ही साथ प्रेसिडेंट रह चुके हैं डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी के, और प्रेसिडेंट रह चुके हैं पार्टी पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी के। बहुत ही बड़ा नाम है केरला के अंदर खास करके CK Sreedharan जी का।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। स्टीफन ऑल्टर एंड किसने एक बुक को कंपाइल किया है, एडिट किया है, और इस बुक का नाम है the Corbett Papers, biographical, legal and contextual material on the life and career of the Jim Corbett of Kumaon. तो जिम कॉर्बेट की लाइफ के बारे में ये बेसिकली बुक है, उनके बारे में जानकारी इसमें दी हुई है। इस बुक को लिखा है स्टीफन अल्टर ने और साथ में अक्षय शाह हैं। तो आंसर क्या होगा इसका? 3 होगा। ये जिम कॉर्बेट की लाइफ के बारे में बेसिकली बुक बताती है और इसको पब्लिश किया है ब्लैक काइट पब्लिशिंग की तरफ से। जिम कॉर्बेट जो कि एक फेमस नेचुरलिस्ट हंटर थे और उनकी कई बुक्स जो हैं वो बेस्ट सेलर रही हैं क्योंकि उन्होंने अपने एक्सपीरियंसेस बताए हुए हैं, वाइल्ड लाइफ के बारे में बताया हो, उन्होंने अपनी लाइफ जो जंगल्स के अंदर उन्होंने गुजारी है उसके बारे में बताया हुआ, खास करके नॉर्थ इंडिया में। और स्टीफन अल्टर जो हैं वो एक बहुत ही फेमस ऑथर हैं जो कि 20 से ज़्यादा बुक्स जो हैं वो लिख चुके हैं, जिसमें ज़्यादातर उन्होंने जो बुक्स लिखी हैं वो नेचुरल हिस्ट्री के बारे में लिखी हैं जो हिमालयस के अंदर हैं। और इनकी एक बुक थी जो बहुत ही फेमस हुई थी, in the jungles of the night, in the jungles of the night, जो कि जिम कॉर्बेट की लाइफ के ऊपर ही निर्धारित है। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। उस ऑथर का नाम बताना है जिसने लिखा है from dependency to self reliance, from dependency to self reliance, mapping India's rise as a global super power. कि किस तरह से इंडिया जो है वो पहले किसी और कंट्री के ऊपर डिपेंड करता था, अब इंडिया सेल्फ रिलायंस की तरफ बढ़ रहा है, आत्मनिर्भर होता जा रहा है। ये बुक लिखी है बहुत ही फेमस इकोनॉमिस्ट बिमल जलान जी की तरफ से और बुक का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसमें बताया गया है कि इंडिया ग्रोथ किस तरह से कर रहा है, किस तरह से हम चीज़ें जो है वो इंडिया में ही बना रहे हैं। और इस बुक को इस तरह से लिखा गया है कि कोई आम बंदा भी अगर इसको पढ़ेगा तो उसको भी समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में किस चीज़ों को लिखा गया है। और बिमल जलान ने इस बुक को 3 पार्ट्स में कन्वर्ट किया है और एक पार्ट जो है वो इकोनॉमी का है, एक गवर्नेंस का है और एक पॉलिटिक्स का है। 4 चैप्टर इकोनॉमिक्स के हैं, 3 गवर्नेंस के और 3 किसके हैं, पॉलिटिक्स के हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। कौन से यूनियन मिनिस्टर ने रिसेंटली एक बुक को एडिट किया है, Delhi university celebrating 100 glorious years? और ये हैं हरदीप सिंह पुरी जी, यूनियन मिनिस्टर हमारे पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस के और साथ में हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स के। तो उन्होंने इस बुक को एडिट किया है, Delhi university celebrating 100 glorious years, और इस बुक को पब्लिश किया है रूपा पब्लिकेशन की तरफ से। और अमिताभ बच्चन जी जो कि इंडियन एक्टर हैं, महानायक हैं, तो उन्होंने इस बुक को फॉरवर्ड भी किया है। और बुक में स्पेशली जो है वो यूनिवर्सिटीज़ के जो एलुमनाई हैं, जो जा चुके हैं कुछ लोग, तो उनके व्यू पॉइंट हैं यहाँ पे, और बहुत ही फेमस फैकल्टीज़ जो हैं वो दिल्ली यूनिवर्सिटी की, तो उनके भी व्यू पॉइंट जो है वो इसके अंदर लिखे गए हैं। मतलब ऑलमोस्ट 15 जो फैकल्टी मेंबर्स हैं जो बहुत ही फेमस हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर, उनके पॉइंट्स जो हैं वो यहाँ पे लिखे गए हैं। तो ये थे हमारे पास Books and Authors October महीने के। तो I think आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अभी के अभी कर लें। तो आप हमारे हर प्लेटफॉर्म को ज्वाइन कर सकते हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, लिंक्डइन है या फिर टेलीग्राम चैनल है। लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगेन इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you guys, take care and bye bye.